आप सभी को मेरा अपनाम आसा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे हर्बल रेमेडीज ए नैचर स्टेजर में आपका स्वागत है मित्रो आज हम एक हैज प्लांट की चर्चा करेंगे डूरेंटा इरेक्टा परपल कलर के सुंदर फूल आप देख पा रहे हैं वर्बिनी सी कुल का यह प्लांट है और हैज के लिए बहुत कॉमनली इसको हम यूज करते हैं साथियों हैज के लिए हम इसलिए प्लोग में लाते हैं कि यह लगने के बाद किसी भी परकार के इसके सुंदर लीव्स देख पा रहे होंगे और इस तरह की माइक्रोबियल और पेस्टिसाइडल अटेक से बचाने कि हमें सबसे ज़्यादा आउसकता और इन्हें करते समय होती है ताकि हमारी बांटिड क्रॉप के ओपर किसी भी परकार का माइक्रोबियल या फंगल या वैक्टिरियल वाइरल कोई इन्फेक्शन ना हो और कम से कम कैमिकल स्प्रे करना पड़े उसकी प्रोटेक्शन के लिए हम इसको उप्योग में लाते हैं साथियो इसके जो सुंदर लीव्स आप देख रहे हैं इनका भी हम उप्योग करते हैं और इसके फ्लावर्स का भी उप्योग में हम लाते हैं वर्बीनी सिकुल का यह प्लांट है यह लिवर की टॉक्शिंस को दूर करते हुए हमारी हेल्थ को अच्छा करता है इसके अंद एक इस्तमाल कर सकते हैं इंडोल बुटारिक एसेड प्रोपेगेशन के लिए हम इसकी कटिंग के एक एंड पर लगा देते हैं और इनको स्लेंटिंग हम लोग लगाते हैं अच्छे से आप सोईल को तयार कर लीजी वर्मिकंपोस्ट मिलाकर और स्लेंटिंग जब हम इसको लगाते हैं तो रूट्स डवलप्मेंट फास्ट होती है अब आप किस परकार से उस्तिय गुणों के लिए उसको उप्योग में ला सकते हैं आप इसके सुन्दर फूल देख रहे हैं इनका आपको इन्फ्यूजन बनाना चाहिए इन्फ्यूजन बनाने के लिए आप 200 मिले प्रॉब्लम्स के लिए ला सकते हैं साथियों बार-बार होने वाले मौसम में उखार को दूर करने का करे करता है और इम्मुनों मोडूलेट्री एक्टिविटीज की होती है जब आप इसका सिवन करते हैं तो आप बदलते हुए मौसम में अपनी इम्मुनिटी को बढ़ान करने के लिए आप उपयोग म ला सकते हैं शिंटी ऊपर अगर पसंदल गहीं तो इसको दूर करने के लिए उपयोग मtha सकते हैं और गोल्डन कलरर की कारन के पतियों का बुखार के नेरा करनके लिए कर सकते हैं पत्तियों को काढ़ा बना surrounding नीका काधा बना कर आप उपयोग मिला सकते हैं और सभी प्रकार के बुख रगधर करने के लिए पित्त का समण करते हूए यह ठीक करने करने कारे करता है बदलते वे स्बस्टेसे इंसे ब्हूमिक क्या नीच आंभाज सकता तैंद आज आप जान रहे हैं bizi सakण करने वाला होता है इस मैं लbyकोर को सब्सक्राइज होता है और हुने वाली ये इसे हमें टेक्स से बचाता है और हमारे लिए भी काफी योगदान देने वाला होता है काफी हेल्थ के पाइंट आफ यूसे वंडर्फुल प्लांट है आप इसको सभी प्रकार की प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए प्योग मिला सकते हैं स्किन केर के लिए इस्तमाल कर सकते हैं लल्ड इकॉशं बनाकर आप इसका सेवर कर सकते हैं blood को पिरिफाइब करने वाला होता है सरीकिकोण को दूर करके लिवर को डिटॉकिशिफाई करता है जॉएन्ट पेन इंफ्लामेशन एक्जीमाज और स्थी माशूर्यस सकिन की प्रॉब्लम्स उन सबको दूर करने का वि कीजिए जनकारी को सांजा कीजिए सभी लोग इसकी औस द्यागुनों से भी लाब ले सकें सिर्फ इसको हैज के रूप में ही ना लें अपने स्वास्ते को अच्छा करने के लिए आप इसको उपयोग में लाएए फित्रों कई बार ज्यादा मात्रा में दवावों के सेवन से लिवर के अंदर टॉक्सिंस काफी बढ़ जाते हैं तो उनको भी दूर करने के लिए आप इसको उपयोग में ला सकते हैं नेच्रॉली शरीर की बिमारिय備 को ठीक करने का ही यग कारे करता है ये काफी फैला हुआ है और काफी ब्रांचिंग अंधर हो जाते हैं इसलिए इसको हैस के रूप में हमलों कि इस्तमाल करते हैं इसको आप देख रहे होंगे इसकी जड़ को हम एक्स टेक्ट कर लेदे हैं इसकी जड़ को निकाल कर हम इसका डिकोक्षन बनाकर अगर सेवन करते हैं तो कई क्रोनिक बीमारियों का यह आसानी से ठीक करता है Cancer जैसी बीमारियों में भी विश्यस गुंकारी होता है HIV, Cancer इन सब बीमारियों में हमारी में प्रिक काफे कम हो जाती है तो उसको भी बढ़ाने कारे करता है मोल रूप से लिवर के सोधन आधारित के अपनी थ्रोपेटिक प्रोपेटिज रखता है कल फिर में